हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं कि आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आज हम करने जा रहे हैं विथ रिप्लेसमेंट और विदाउट रिप्लेसमेंट टाइप के क्वेश्चंस। इन क्वेश्चंस को करने से ना कि सिर्फ आपका कॉन्सेप्ट डेवलप होगा, बल्कि आप इस टाइप के कईयों क्वेश्चन सॉल्व करने कर सकेंगे, ठीक है। तो चलो पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। A bag contain six red, five white balls, two balls are drawn from one bag one by one. देखो क्वेश्चन में आपको मेंशन करेगा वन बाय वन, जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि प्रोबेबिलिटी में ऑलमोस्ट 80 टू 90 परसेंट आपको ड्रॉ कैसा होगा, या तो वन बाय वन होगा या तो मल्टीपल ड्रॉ होगा, सॉरी या तो सिंगल ड्रॉ होगा या तो मल्टीपल ड्रॉ होगा। मल्टीपल ड्रॉ में भी दो टाइप होते हैं, वन एट ए टाइम और वन बाय वन, ठीक है। और एट ए टाइम में भी दो टाइप्स होते हैं, with replacement and without without replacement. तो यहाँ देखो वन बाय वन लिख दिया, मेंशन कर दिया है, और तो ठीक है, ये हमारी सिक्स रेड बॉल है एंड फाइव ब्लैक बॉल है। दो बॉल्स हमने निकाली वन बाय वन करके विथ रिप्लेसमेंट। कैसे निकाली? विथ रिप्लेसमेंट करके। तो विथ रिप्लेसमेंट में क्या होगा, उसमें जो हम जैसे कि हमने एक बॉल निकाली, उसका हमने कलर देखा और दोबारा से उसको उसमें डाल दिया, फिर दूसरी बॉल वही निकाली, मतलब पहली हमने पहली जो निकली वो भी हमारी रेड बॉल निकली, अगली बॉल भी हमारी रेड बॉल निकली। तो देखो पहले तो हम करेंगे विथ रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन। विथ रिप्लेसमेंट में क्या होगा कि जैसे ये हमारा अर्न होगा, इसमें बॉल्स होंगे कई सारी, आपने फर्स्ट बॉल निकाल ली रेड कलर की, तो उसकी प्रोबेबिलिटी लिखो आप सबसे पहले। तो फर्स्ट बॉल रेड होने की क्या प्रोबेबिलिटी है? फर्स्ट बॉल रेड होने की प्रोबेबिलिटी कितनी बॉल है रेड? सिक्स रेड बॉल्स हैं। टोटल कितनी है? इलेवन है, ठीक है। अब क्या किया, रिप्लेसमेंट कर दी ना, जो हमने निकाली थी दोबारा इसमें हमने डाल दी। अब फिर जो हमने बॉल निकाली वो भी रेड है, तो रेड तो सिक्स की सिक्स ही रही इसमें, और टोटल बॉल की टोटल बॉल्स ही रही, तो ये हमारा आ गया आंसर, ठीक है। नेक्स्ट है विदाउट रिप्लेसमेंट। विदाउट रिप्लेसमेंट में क्या होगा, आपने पहली बॉल निकाली रेड, ठीक है, उसकी प्रोबेबिलिटी लिख लिया आपने सिक्स अपॉन इलेवन। आपने जब वो निकाली तो उसको रिप्लेस नहीं किया, अपने ही पास ही रखा उसको। अब दोबारा से आप हाथ डाल के रेड बॉल निकालने जा रहे हैं, ठीक है। तो दोबारा से जब आप रेड बॉल निकालेंगे तो छः में से एक तो हमने निकाल ली है, तो पाँच बचेंगी, और पूरी इलेवन थी, इलेवन से एक हमारी चली गई है तो टेन बचेंगे, तो five upon ten favourable upon total. तो ये हो जाएगा विदाउट रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन। इसका सेकंड, आपको सेकंड क्वेश्चन में देखो, these cards are drawn from deck of fifty two card one by one, ठीक है। थ्री कार्ड्स हैं हमने निकाले फिफ्टी टू कार्ड्स में वन बाय वन करके, ठीक है। मेंशन है आपको one by one.
विदाउट रिप्लेसमेंट करके निकाले हैं, मतलब इसमें नंबर ऑफ कार्ड सेम रहेंगे, हम निकालेंगे और फिर उसको उसी में डाल देंगे, ठीक। Find the probability that all three are ace, तीनों के तीनों एस हैं, उसकी क्या प्रोबेबिलिटी है। विदाउट रिप्लेसमेंट है ना, मतलब निकालेंगे तो उसको अपने पास रखेंगे फिर दोबारा निकालेंगे। तो देखो हमारे चार एस कार्ड होते हैं पूरे 52 में, तो जब हम पहली बार निकालेंगे और वो एस हो, उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है, चार बटे फिफ्टी टू। लेकिन जब हम उसको एक निकाल चुके हैं, अब जब दूसरा कार्ड निकालने जाएँगे तो एक कम हो जाएगा उसमें, तो तीन बटे फिफ्टी वन। ऐसी तीसरी बार जब निकालेंगे तो तीन में से भी एक और कम हो जाएगा, ती-, ये दो चले गए, तो कितना होगा, टू अपॉन फिफ्टी। तो ये होगा इसका आंसर। क्यों हमने ऐसा किया, क्योंकि हमारे नंबर ऑफ कार्ड कम हो रहे हैं, विदाउट रिप्लेसमेंट है ना ये। पहले की probability four upon fifty two, जब हम एक निकाल चुकेंगे तो तीन बचेंगे इस, क्योंकि चार ही तो होते हैं, चार में एक चला गया तीन बचे, और टोटल में से भी तो एक गया होगा तो फिफ्टी वन। ऐसे करके हम नेक्स्ट भी करेंगे। अब आओ नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोल रहा है for same find the probability the of two red, आप आपने two red and one black निकाले तो उसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है। तो मैं इसमें सिर्फ एक ही क्वेश्चन नहीं है, आप इसको एक दो और तीन पार्ट है इस क्वेश्चन के। क्या प्रोबेबिलिटी है, पहला कार्ड हमारा रेड हो, दूसरा कार्ड हमारा रेड हो और तीसरा कार्ड ब्लैक हो। क्या प्रोबेबिलिटी है, पहला रेड हो, दूसरा ब्लैक हो, तीसरा रेड हो। क्या प्रोबेबिलिटी है, पहला ब्लैक हो, दूसरा रेड हो और तीसरा रेड हो। तो सबसे पहले हम पहला वाला करेंगे। और हाँ, पोजीशन मैटर करती है, याद रखना। अब जैसे कि मैंने इसमें सभी में दो हैं और सभी में एक ब्लैक है, सभी में दो रेड हैं, लेकिन पोजीशन मैटर करती है, इसलिए आपको नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको पता चलेगा कि कैसे मैटर करती है। अभी तो सिंपली हम सॉल्व कर लेते हैं इसको, बी आर आर, ठीक है। अब देखो पहला रेड हो, आपको पता है कि 52 में 26 रेड होते हैं हमारे, तो पहला रेड हो तो क्या लिखेंगे हम, कितने होते हैं, 26 रेड होते हैं, तो 26 up, sorry 23, 23 red होते हैं हमारे, सॉरी 26, तो हम लिख देंगे 26 अपॉन टोटल कितने हुए 52। तो पहला तो रेड हमने निकाल लिया छब्बीस बटे बावन। अब दूसरा भी रेड हो उसकी क्या प्रोबेबिलिटी है, तो ओहो मैंने इसमें कंडीशन मेंशन नहीं की, ये विदाउट रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन है, विदाउट रिप्लेसमेंट, विदाउट रिप्लेसमेंट, ठीक है। पहला हमने निकाल लिया, अब दूसरा भी रेड हो, दूसरा भी रेड हो, उसके, उसके लिए क्या होगा, जब देखो 26 थे, एक निकल गया तो 25 बचे, और 52 में से एक गया तो 51। अब तीसरा ब्लैक हो, हमने रेड निकाले हैं, ब्लैक तो 26 के 26 ही रहेंगे, 26 रेड और 26 ब्लैक होते हैं, रेड के साथ छेड़छाड़ नहीं की है, ब्लैक तो हमारे 26 के 26 ही रहेंगे, तो ब्लैक की प्रोबेबिलिटी 26 अपॉन, लेकिन दो कार्ड तो गए हैं हमारे, तो छब्बीस बटे पचास लिख देंगे, ये हमारा हो जाएगा आर आर बी का आंसर।
अब हमें निकालना है पहला रेड हो, दूसरा ब्लैक हो, तीसरा रेड हो। तो पहला रेड हो, टोटल छब्बीस रेड होते हैं, तो छब्बीस बटे बावन मल्टीप्लाई ब्लैक हो, टोटल कितने ब्लैक होते हैं, छब्बीस ही ब्लैक होते हैं, तो छब्बीस बटे, और हाँ एक रेड हमारा चला गया, टोटल में से एक चला गया तो कितने बचे कार्ड टोटल, फिफ्टी वन बचे। और तीसरा कार्ड हो रेड, तीसरा रेड हो, रेड कितने होते हैं, छब्बीस होते हैं, जिसमें एक निकल चुका है तो कितने बचे, पच्चीस बचे, एक कम हो गया छब्बीस में तो। और दो कार्ड हमारे निकल चुके, पहला रेड दूसरा ब्लैक तीसरा, तो कितने बचेंगे कार्ड उसमें, फिफ्टी टू में दो गए तो फिफ्टी बचे, तो ये हो जाएगी नेक्स्ट प्रोबेबिलिटी, क्योंकि विदाउट रिप्लेसमेंट का है। नेक्स्ट में लिखा है पहला ब्लैक हो, दूसरा रेड हो, तीसरा रेड हो, तो पहले ब्लैक के लिए क्या होगा, टोटल कितने ब्लैक होते हैं, छब्बीस बटे बावन, ठीक है। अब रेड हो दूसरा, दूसरा रेड होने के लिए क्या, देखो रेड कितने होते हैं, रेड रेड छब्बीस होते हैं, लिख दिया हमने छब्बीस टोटल फेवरेबल, और टोटल कितने हैं, विदा हमने एक ब्लैक निकाल चुके हैं ना, तो फिफ्टी टू में एक कम हो चुका है, तो लिख देंगे फिफ्टी वन, एक कम हो गया इसमें से। मल्टीप्लाई तीसरा भी रेड हो, रेड छब्बीस होते हैं, एक हम निकाल चुके हैं रेड, ये तो ब्लैक था, ब्लैक से मतलब नहीं हमें, रेड निकाल चुके हैं, तो अगली बार जो रेड निकालेंगे वो एक कम होगा उसमें, तो पच्चीस। और टोटल कितने हैं, एक कार्ड निकल गया, दूसरा कार्ड निकल गया, तो टोटल कितने हैं, तीन निकल, दो निकल चुके हैं, टोटल फिफ्टी टू थे, फिफ्टी टू में दो गए, पचास आया आंसर, तो अपॉन फिफ्टी। अब आप इनको सॉल्व करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, two cards are drawn, two cards are drawn with replacement, fifty two cards हैं, ठीक है। Find the probability that out of these one is king and another is queen. आपको निकालना है कि पहला हमारा कार्ड किंग है और दूसरा कार्ड हमारा क्वीन है, दो कार्ड आपने निकाले हैं, ठीक। तो आपको ये तो पता है कि चार किंग होते हैं और चार क्वीन होते हैं, तो ऐसा भी हो सकता है कि पहला किंग हो और दूसरा क्वीन हो, ऐसा भी हो सकता है कि पहली क्वीन हो और दूसरा किंग हो। इसमें मेंशन नहीं किया है कि फर्स्ट किंग और सेकंड क्वीन, यही मैंने बताया था पोजीशन भी मैटर करती है। जैसे पिछले, जैसे अभी पिछले क्वेश्चंस में क्या था, उसमें मेंशन थी कि पहले ये निकाला, फिर ये निकाला, फिर ये निकाला, इसमें मेंशन ही नहीं है। तो दो चांस हो सकते हैं, या तो पहला किंग दूसरा क्वीन, या तो पहली क्वीन और दूसरा किंग। और और का चांस है इसमें, और में क्या होता है, हमेशा ऐड होती है प्रोबेबिलिटी और एंड में हमेशा मल्टीप्लाई होती है। तो देखो प्रोबेबिलिटी क्या होगी इसकी, पहला किंग हो, किंग कितने होते हैं, चार, अपॉन कितना, फिफ्टी टू, फिफ्टी टू में चार किंग, तो किंग की प्रोबेबिलिटी आ गई आपकी। क्वीन कितनी होती है, क्वीन भी चार ही होती हैं, तो लिख देंगे फोर अपॉन, और ये लिखा है विथ रिप्लेसमेंट, मतलब निकालने के बाद हम, हमने कार्ड निकाला तो उसको दोबारा से पुटअप कर देंगे, तो कार्ड तो टोटल कार्ड तो सेम रहेंगे क्योंकि रिप्लेसमेंट कर दिया हमने। तो ये हो गया किंग की प्रोबेबिलिटी, ये होगी क्वीन की प्रोबेबिलिटी।
और, और में क्या होता है, हमेशा प्लस करते हैं क्योंकि हमें पता नहीं ना कि कौन हमने पहले क्या निकाला, इसलिए हम प्लस लगाएंगे। क्वीन, क्वीन कितनी होगी हमारी, चार बटे बावन, क्योंकि विद रिप्लेसमेंट हो रहा है हमारा सब, इसलिए। किंग कितने होते हैं टोटल, चार, टोटल कार्ड कितने, फिफ्टी टू। मैंने यहाँ पे कम इसलिए नहीं क्योंकि कम इसलिए नहीं किए क्योंकि यहाँ पे विथ रिप्लेसमेंट है, अगर विदाउट रिप्लेसमेंट होता तो यहाँ पे कम हो जाता, लेकिन ये आंसर आपका करेक्ट है, सोलह बटे ये बावन मल्टीप्लाई। अब इसको आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, इसको आप सॉल्व कर लेना, आपका समथिंग आंसर आ जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से होते हैं सॉल्व विथ रिप्लेसमेंट और विदाउट रिप्लेसमेंट वाले क्वेश्चंस, ठीक है। इसको आप करने की कोशिश कीजिएगा, एनसीईआरटी के क्वेश्चंस करने की कोशिश कीजिएगा। जैसे, जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में आपको एक ट्री, ब्रांच ट्री वाला कॉन्सेप्ट बताया था, इसी पर बेस है ये सब। अगर आपको ये चीज़ समझ आ जाता है तो आपके लिए सारे क्वेश्चंस ईजिली सॉल्व हो जाएंगे, तो इसलिए आप उसको वीडियो, उस वीडियो को भी देख सकते हैं अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए। ओके, ठीक है, हंसते रहें, खेलते रहें, ऑल द वेरी बेस्ट।